1914 ये वो साल है जिसने पूरी दुनिया के इतिहास को बदल कर रख दिया करोडों लोगों ने अपनी जाने गवाईं और कई देश तबाही और भूख की आग में जलने लगे इस समय में इतनी डेड्लियस्ट जंग लड़ी जा रही थी कि लोगों ने इसे दे ग्रेट वार, दे ग्लोबल वार और यहां तक की अ वार तो एंड आल वार्स तक का नाम दे दिया था इस जंग में उठा बरबादी का तूफान नजाने कितनों के घरों के चिराक को बुझा गया था हाँ अगर कुछ बाकी रह गया था तो वो थी खून से लाल हो चुकी जमी और लाशों का धेर इस जंग का पूरी दुनिया पर गहरा असर हुआ था लोगों की आँखों में मौत का खौफ साफ दिखाई देता था इस समय के लोगों का मानना था कि ये सभी वार्स का अंत है अब इस तरह की घातक लडाई आने वाले पचास से साट साल तक हो ही नहीं सकती हाला कि इस युद्ध के exact 20 साल बाद एक और प्रान घाती जंग जिसे World War 2 कहा जाता है उसकी शुरुवात हो चुकी थी इसी वज़े से 1914 में हुई इस जंग का नाम बदल कर World War 1 रख दिया गया था आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि World War 1 जिसे हिंदी में पहला मिश्वयुद कहते हैं आखिर उसकी शुरुवात किस वज़े से हुई थी कौन नहीं चाहता उसका मेंटर एक UPSC टॉपर हो या इंडिया की बेस्ट फैकल्टी में से एक हो आपका सपना भी पूरा होगा क्योंकि हम मेंटर्स और ये टॉपर्स आपको गाइड करेंगे बस आपको IES IPS की तैयारी में उतरने का फैसला लेना है उसके बाद का सारा डिसिजन हमारा जॉइन करिए UPSC CAC का फाउंडेशन बैच और कोड यूज करिए जैहिंद जैहिंद नाम का कोड यूज करिए इससे ना सिर्फ आपकी तैयारी का खर्चा सस्ता होगा बलकि बहुत अच्छा होगा नीचे दियो हुए डिस्क्रिप्शन में फॉर्म फिल करिए उसके आगे की जिम्मदारी हमारी साती हम ये जानेंगे कि इस जंग में किन देशों ने हिस्सा लिया था इस डेड्लियस्ट वार के बारे में अच्छे से समझने के लिए पहले हम उस समय की स्थीतियों के बारे में जानना होगा तो जैसा कि हमने आपको अपने कुछ वीडियो में बता रखा है कि 19th century enlightenment era था इस समय में फ्रांस ही नहीं बलकि सभी वेस्टर्न कंट्रीज में जागरुकता फैलने लगी बदलाव और विकास को बढ़ावा देने की सोच फैलने लगी इस समय में टेकनोलोजी से लेकर डेमोक्रिसिक तक हर चीज़ को बहतर बनाने के लिए काम किया जा रहा था जिस वज़े से अलग-अलग आइडियोलोजी अकसर आमने सामने आकर खरी हो जाती थी इस वक्त में कंट्रीज सुरक्षा के लिहाद से मिलिटरी और मौडरन विपर पर भी खर्चा कर रही थी और देशों के बीच कई सारी ट्रीटीज साइन करवाई जा रही थी जिनके मताबिक दो कंट्रीज जंग की हालातों में एक दूसरे की रक्षा करने के लिए आगे आने का वादा कर रहे थे ऐसा माना जाता है कि पहले विश्वयूद की वज़े से खरीब आधी दुनिया हिंसा यानि वाइलेंस की चपेट में चली गई थी इस दोरान लगबग एक करोड़ लोगों की मौत हुई जबकि दो करोड़ से जादे लोग खायल हो गए दोनों ही वर्ल्ड वार के कारण फैली बिमारियां और कूपोशन आदी ने भी लाखों लोगों की जान ले ली थी ऐसे में इस युद्ध के खत्म होते होते दुनिया की चार बड़ी कंट्रीज रूस, जर्मनी, आस्ट्रिया हंगरी और उस्मानिया जिसे तुर्क सामराजी का विनास हो गया था जिसके बाद वेस्टर्न कंट्रीज की सिमाएं एक बार फिर से बांटी गई और इस बार अमेरिका भी एक महाशक्ती बन कर दुनिया के सामने आया था वर्ल वार बन के दोरान विश्व का एक बहुत ही बड़ा हिस्सा लडाए लडने में लगा हुआ था इस समय में पूरा योरॉप दो गुटों में बट गया था पहला गुरुप एलाइड पावर्स का था इसमें ग्रेट बिटन, फ्रांस, रशिया, इटली, रुमानिया, कैनेडा, जापान and the United States आदी कंट्रीज के नाम शामिल थे वही दूसरी तरफ सेंट्रल पावर्स के ग्रुप में जर्मनी, औस्ट्रिया हंगरी, बुल्गेरिया, टर्की का ओटिमन एंपायर शामिल था तो अब तक हमने जाना इस युद्ध में किन कंट्रीज ने भाग लिया था अब सबसे एहम सवाल ये उठता है कि आखिर दुनिया में वर्ल्ड वार की शुरुवात की वज़े थी क्या अगर वर्ल्ड वार वन के कॉज को समझें तो इस घातक जंग के चार एहम कारण थे जिससे सबसे पहला कॉज मिलिटेरिजम का बढ़ना है 19th century में बिटन, USA और जर्मनी मिलकर अपनी इंडस्ट्रीज में कई तरह के modern weapons बना रहे थे दूसरा सबसे एहम कॉज है अलायन सिस्टम था इस सिस्टम में वेस्टरन कंट्रीज एक दूसरे के साथ मिलकर कई तरह की treaties साइन कर रहे थे जिससे गुटबाजी बढ़ने लगी थी World War I का तीसरा कारण Imperialism यानि देशों की सीमा को आगे बढ़ाने की जटोजहत थी सभी main power countries अपनी अपनी colonies को बढ़ाना चाहते थे वहीं आखरी सबसे और well known reason है Nationalism जैसे कि हमने पिछले वीडियोज में देखा है कि France और Russia में मौनार्की को खत्म करने और Nationalism को अपनाने के लिए क्रांती आई थी इसी से motivate होकर आसपास के देशों में भी democracy और Nationalism अपनाने की मांग बढ़ने लगी ये थे war शुरू होने के कई important reason लेकिन ये सभी समस्याएं काफी time से चली आ रही थी तो अचानक ऐसा क्या हुआ कि बात वर्ल्ड वार तक पहुँच गई इस जंग का immediate cause आस्ट्रो हंगेरियन एंपायर के प्रिंस आचड्यूक फ्रांस फर्डिनेंड और उनकी पतनी का assassination था जी हाँ दोस्तों 28 जून 1914 को प्रिंस आचड्यूक और उनकी वाइफ सराजेव बोस्निया एंड हर्जेव गीमनिया की यात्रा के दोरान कतल कर दिया गया था इस हत्या में ब्लैक हैट क्रू के मेंबर गाविलो प्रिंसिप का हाथ बताया जाता है अब क्योंकि इस क्रू का लिंक सर्विया से था तो आस्ट्रो हंगेरियन अंपायर ने ज़र्मनी को बताया कि उनके मताबिक assassination के पीछे सर्विया का हाथ है और हम सर्विया के खिलाब वार का ऐलान कर रहे हैं इसके बाद Austro-Hungarian Empire ने कुछ Unvalid शर्टों पर सर्विया के साथ समझोता करने की कोशिश की थी जिने मानने से सर्विया ने साफ इंकार कर दिया था इसके बाद जंग का बिगुल बजा और दुनिया के पहले World War की शुरुआत हो गई अब इतिहासकारों के मतों की बात करें तो कई Historians का मानना था कि World War I की शुरुआत Austria की वज़े से हुई क्युकि उन्हों ने ही सर्विया पर सबसे पहले हमला किया था वहीं कुछ historians का मानना है कि Russia की वज़े से ये जंग हुई थी क्योंकि उन्हों नहीं सबसे पहले फुल स्केल टूप्स मॉबाइलाइजेशन यानि सेना को जंग के लिए तयार करने की एक आर्डर दिया था खेर ये तो जितने मुह उतनी बातों वाली बात हो जाती है इन अलग अलग कौज में से किसी एक को सच मानना बहुत मुश्किल काम है क्योंकि कई लोग इसके लिए जर्मनी को भी जिम्मदार मानते हैं उनका कहना है कि असाइसिनेशन के बाद आस्ट्रिया को जंग के लिए खुली छूट देकर जर्मनी ने वर्ल्ड वार को बढ़ावा दिया था वर के शुरू होने के साथ ही ये तेजी से अन्य देशों को भी अपनी चपेट में लेने लगा था इसके सबसे बड़ी वजह अलाइन सिस्टम को माना जाता है क्योंकि गुटबाजी के चलते एक देश पर होने वाले हमले का जवाब उसके अन्य साथी देश भी दिया करते हैं जिससे लड़ाई बढ़ जाय करती है इसके अलावा दूसरा कॉज जर्मनी और बिटन के बीच में नेवल पावर था ये दोनों देश अपने शिप्स को बहतर दिखाने की कोशिशों में लगे रहते थे कई हिस्टोरियंस वर्ल वार वन को अब आप सोचेंगे कि इसमें मिसकालकॉलेशन जैसी बात ही क्या है तो इस जंग में में पावर्स ने कई तरह के मिसकालकॉलेशन किये थे जैसे कि आस्ट्रिया की तरफ से सबसे बड़ी गल्ती ये हुई कि उन्होंने सर्बिया के प्रिंस के असैसिनेशन का जिम्मेदार बिना पुक्ता सबूतों को ठहरा दिया था इसके अलावा अगरे नंबर पर जर्मनी की मिसकालकॉलेशन आती है क्योंकि उन्होंने बिना सोचे समझे आस्ट्रिया का साथ दिया था अब इन सभी बातों को ध्यान में रखकर हम ये समझ सकते हैं कि ये खूनी जंग बस दूसरे देशों की जमीनों को कैप्चर करने के लिए हुई थी इस जंग में कुछ कंट्रीज ने जरूरत से जादे अग्रेशन और पावर दिखाने के चकर में आग के अंदर घी का काम कर दिया था ऐसे में ये कहा जाता है कि मुख्य देशों के द्वारा सूज बूज दिखा कर 28 जुलाई 1914 से लेकर 11 नवंबर 1918 तक चली इस वर्ल्ड वार वन को होने से रोका जा सकता था आपका इस मामले में क्या सोचना है हमें कॉमेंट सेक्षन में जरूर बताईएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आपको ये वीडियो भी अच्छी लगेगी जहां पर हमने मुगल सामराज को लेकर कई सारी ऐसी वीडियो बनाई थी चाहे वो महाराना प्रताप पे हो या श्रीवा जी पे हो या फिर राणी लक्षमी बाई पे हो आप जरूर अपने विचार कॉमेंट सेक्षन बताईएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक जय हिंद